दोस्तों, क्या आपके भी youtube के चैनल के subscribers daily day by day decrease हो रहे हैं? यानी आपके चैनल के सब्सक्राइबर्स एक, दो, चार, पाँच रोज कम हो जा रहे हैं, घट जा रहे हैं और आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हो रहे हैं कि मेरे youtube channel के सब्सक्राइबर्स रोज क्यों कम हो जा रहे हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स रोज घट क्यों रहे हैं, इसका क्या रीजन है। तो दोस्तों मेरी आज के इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और आज के इस वीडियो में मैं आपको फुल डिटेल में एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि आपके youtube के चैनल के जो सब्सक्राइबर्स है ना, daily day by day decrease क्यों होते हैं, आपके सब्सक्राइबर्स घट क्यों जा रहे हैं, यानी आपके चैनल से सब्सक्राइबर्स Kam Kyon हो रहे हैं, इसके क्या क्या रीजन है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि दोस्तों मिलेगी यहाँ पे हर खबर डंके की चोट पर। दोस्तों आपके youtube के चैनल के जो सब्सक्राइबर्स रोज कम हो जाते हैं, जैसे कि दो, चार, पाँच, दस, ये क्यों होते हैं, इसके क्या क्या रीजन है, तो आज के इस वीडियो में ना मैं आपको छह सात ऐसे रीजन बताऊंगा और इन्हीं छह सात रीजन के वजह से आपके youtube के चैनल के जो सब्सक्राइबर्स है ना वो डेली डिक्रीज होते हैं। तो कौन कौन से रीजन है, ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों सबसे पहला रीजन है ये है सब फॉर सब, यानी दोस्तों subscribe टू subscribe करके सब्सक्राइबर्स को इंक्रीज करना। आजकल के टाइम पर दोस्तों ना हर एक यूट्यूबर्स अपने youtube चैनल पे सब्सक्राइबर्स इंक्रीज करना चाहता है। जैसे कोई सोचता है कि मेरे चैनल पे जल्दी से जल्दी सौ सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाए, कोई सोचता है मेरे चैनल पे पाँच सौ हो जाए, कोई सोचता है मेरे चैनल पे हजार हो जाए या उससे ज्यादा ज्यादा हो जाए। तो लोग क्या करते हैं, उनको सब्सक्राइबर्स बढ़ाने की भूख होती है और इस चक्कर में वो लोग क्या करते हैं, सब फॉर सब करते हैं। सब फॉर सब कई तरीके से कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों क्या होता है कि बहुत सारे लोग ना दूसरे यूट्यूबर्स के वीडियो में जाते हैं, उनके वीडियो के comment सेक्शन में जाते हैं और बोलते हैं, वहां पे comment लिखते हैं कि भाई मैंने आपके चैनल को subscribe कर लिया है और आप भी मेरे चैनल को subscribe कर लो। तो ऐसे में क्या होता है, आप उसके चैनल को subscribe कर लेते हैं और वो आपके चैनल को subscribe कर लेता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे रीजन क्या होता है कि फ्रेंड्स कभी भी आप उसकी वीडियो नहीं देखते हैं और जिसने आपको subscribe किया है वो आपकी वीडियो नहीं देखता है। तो ऐसे काफी दिन जब बीत जाता है तो youtube को लगता है कि आपने सब फॉर सब किया है, जानबूझ के सब्सक्राइबर्स बढ़ाया है और आप लोग एक दूसरे की वीडियो नहीं देख रहे हैं। तो ऐसे सब्सक्राइबर्स को youtube क्या करता है, बाद में धीरे धीरे डिक्रीज कर देता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके चैनल से subscriber decrease होने लगते हैं। चलिए दोस्तों जानते हैं अब रीजन नंबर टू। दोस्तों ये है चैनल की थीम को चेंज करना। चैनल की थीम को चेंज करने से भी आपके youtube चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं वो बहुत तेजी से डिक्रीज हो सकते हैं, यानी आपके सब्सक्राइबर्स घट सकते हैं। कैसे? जैसे दोस्तों मान लीजिए आपका चैनल किसी भी कैटेगरी का हो सकता है, हो सकता है कि टेक्निकल हो, कुकिंग का हो, ब्लॉग्स का हो, न्यूज का, स्पोर्ट्स का, फैक्ट का, डांस का, डीजे का, गेमिंग का, किसी भी टाइप का आपका चैनल हो सकता है। अगर आप अपने चैनल की थीम को भी बार बार चेंज करते हैं तो आपके सब्सक्राइबर्स कम हो सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए मेरा ही एक टेक्निकल चैनल है, मैं youtube tips के रिलेटेड वीडियो बनाता हूं, आप लोग को सिखाता हूं कि youtube के पे कैसे काम करना चाहिए। अगर मैं ही अपने चैनल की थीम को चेंज कर दूं और इस पर लगूं ब्लॉगिंग की वीडियो डालने या गेमिंग के वीडियो डालने लगूं या किसी और टाइप का कंटेंट अपलोड करने लगूं, तो मेरे ही जो सब्सक्राइबर्स हैं ना वो मुझसे बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाएंगे, मुझसे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और मेरे ही चैनल को वो लोग अनसब्सक्राइब करने लगेंगे, तो मेरे सब्सक्राइबर्स तो ऑटोमेटिक डिक्रीज तो होंगे ही। तो इसी तरीके से अगर आप लोग भी अपने चैनल पे ऊट पटांग के कंटेंट डालोगे या बार बार चैनल के थीम को चेंज करोगे तो यहाँ पे आपके चैनल के Subscriber decrease हो सकते हैं। रोज नहीं होंगे, हो सकता है एक दो दिन बाद हो या थोड़े थोड़े दिन के गैप करके आपके Subscriber decrease हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो तीसरा रीजन है ये है फ्रेंड्स स्पैम एंड स्कैम करके सब्सक्राइबर्स को इंक्रीज करना। जैसे दोस्तों बहुत सारे लोग है ना अपने youtube चैनल पे Subscriber जो है ना स्पैम और स्कैम करके बढ़ाते हैं या बोट्स के जरिए बढ़ाते हैं या फेक पैनल के जरिए बढ़ाते हैं। तो अगर ऐसे करके कोई भी अपने youtube चैनल पे सब्सक्राइबर्स बढ़ाता है और आज तो बढ़ा लेगा, लेकिन कुछ दिनों के बाद, कुछ टाइम के बाद वह youtube चैनल से Subscriber decrease होने लगते हैं। क्योंकि दोस्तों youtube जो ना गूगल का ही एक पार्ट है, तो youtube यानी गूगल बहुत ज्यादा स्मार्ट है और वो सब चीजें समझता है, सब चीजें पकड़ लेता है कि आपने कहां से subscribe कराया है या आपके चैनल को लोगों ने किस कौन लोगों ने subscribe किया है। तो जब वो देखता है आपने फेक तरीके से स्पैम करके स्कैम करके अपने सब्सक्राइबर्स को इंक्रीज किया है, तो वहां पे वो धीरे धीरे आपके चैनल के सब्सक्राइबर्स को डिक्रीज करने लगता है। इसके अलावा दोस्तों जो फोर्थ रीजन है ये है फ्रेंड्स व्यूअर्स का इंटरेस्ट चेंज हो जाना। दोस्तों कभी कभी क्या होता है व्यूअर्स का भी इंटरेस्ट चेंज होने लगता है। जैसे दोस्तों पुरानी ऑडियंस रहती है उसका इंटरेस्ट चेंज हो जाता है, या फिर youtube पे नई ऑडियंस भी आ जाती है, तो इसके वजह से भी आपके चैनल के सब्सक्राइबर्स जो है ना ये डिक्रीज हो सकते हैं। जैसे दोस्तों मान लीजिए मैं ही एक टेक्निकल यूट्यूबर्स हूँ, मेरी वीडियो आप लोग देख रहे हैं और देखते देखते आपका मन भर जाता है या फिर आपको लगता है यार अब मैं youtube पे काम नहीं करूंगा, तो यहाँ पे क्या होता है कि आप लोगों का ना इंटरेस्ट चेंज हो जाता है या बहुत सारे लोगों का व्यूअर्स का इंटरेस्ट चेंज हो जाता है। कुछ लोग लगते हैं शॉर्ट्स वीडियो देखने, कुछ लोग लगते हैं प्रैंक वीडियो देखने या किसी और कैटेगरी में इंटरेस्ट लेने लगता लेने लगते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है उनको लगता है कि यार मैं इसके चैनल को क्यों subscribe करके रखा हूँ, चलो मैं इसके चैनल से अनसब्सक्राइब हो जाता हूँ। तो यहाँ पे वो क्या करता है चैनल को अनसब्सक्राइब कर देता है, यानी व्यूअर्स का इंटरेस्ट भी अगर चेंज हो जाता है समय समय के हिसाब से तो आपके चैनल को अनसब्सक्राइब करता है, फिर आपके Subscriber धीरे धीरे डिक्रीज होने लगते हैं। इसके बाद दोस्तों जो पांचवा रीजन है ये है फ्रेंड्स चैनल का नाम चेंज कर देना। अब आप लोग सोच रहे होंगे दोस्तों क्या चैनल का नाम चेंज करने से भी सब्सक्राइबर्स decrease होते हैं? जी हाँ हो सकते हैं, पर कब होंगे कैसे होंगे इसको भी समझ लीजिए। जैसे दोस्तों कि मान लीजिए आपका youtube चैनल का नाम जो भी है ए टू जेड कुछ भी है, आपका चैनल चल रहा था, ठीक, आपके सब्सक्राइबर्स भी बढ़ रहे थे, लेकिन आपने अचानक से क्या किया, अपने चैनल का नाम को चेंज कर दिया या अपने चैनल का नाम का चैनल नेम और लोगो चेंज कर दिया। फिर आपका चैनल का जो वीडियो का नोटिफिकेशन आपके सब्सक्राइबर्स के पास जाएगा तो उनको लगेगा यार मैंने किसी और के चैनल को subscribe करके रखा है, इसका नोटिफिकेशन मेरे पास क्यों आ रहा है। तो ऑडियंस जो है ना, यानी जो व्यूअर्स है, यानी जो सब्सक्राइबर्स है ना, वो गुमराह हो जाती है, भ्रमित हो जाती है। तो ऐसे में भी वो जाने अनजाने में आपके चैनल को फटाक से अनसब्सक्राइब कर देती है, क्योंकि उसको लगता है कि मैंने किसी और के चैनल को subscribe करके रखा है, क्योंकि चैनल नाम चेंज हो जाता है। तो अगर आप अपने चैनल का नाम भी बार बार चेंज करते हैं या चैनल का नाम चेंज कर देते हैं तो जो आपके चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं ना वो धीरे धीरे घटने लगेंगे।
इसके अलावा दोस्तों जो छठवां रीजन है ये है फ्रेंड्स वीडियो ना अपलोड करना। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका एक youtube चैनल है और आप अपने youtube चैनल पे काफी दिन तक गैप करते हैं, जैसे कि मान लीजिए पंद्रह दिन, एक महीने, दो महीने, छह महीने, साल भर गैप कर देते हैं और आप बीच बीच में वीडियो ही नहीं डाल रहे हैं, ना अपने ऑडियंस से कोई भी किसी तरीके से कनेक्टिविटी बना कर रख रहे हैं, तो ऐसे में भी youtube क्या करता है, आपके चैनल का जो इंप्रेशन है वो डाउन कर देता है और फिर आपके चैनल के जो subscriber decrease होने लगते हैं। और जब बार बार आप वीडियो काफी दिन तक अपलोड ही नहीं करेंगे, यानी काफी दिन तक आप वीडियो जब अपने चैनल पर नहीं डालेंगे, तो जो आपके सब्सक्राइबर्स हैं ना उनको लगता है यार इसने youtube छोड़ दिया है, मैं इसके चैनल को subscribe करके क्यों रखूं। तो ऐसे में आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं, आपके जो व्यूअर्स हैं ना, वो आपके ही चैनल को अनसब्सक्राइब करने लगते हैं। तो धीरे धीरे आपके चैनल से जो सब्सक्राइबर्स हैं ना वो डिक्रीज होने लगते हैं। फिर आप लोग परेशान हो जाते हैं कि मेरे सब्सक्राइबर्स ghat kyon रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों जो सबसे बड़ा और सातवां रीजन है, और इसी के वजह से सभी के चैनल से सब्सक्राइबर्स जरूर डिक्रीज होते हैं, वो क्या रीजन है इसको समझिए। जैसे दोस्तों वो जो रीजन है ना, ईमेल आईडी का डिलीट हो जाना। अब ये कई तरीके से हो सकती है। जैसे दोस्तों बहुत सारे लोग ना अपने youtube चैनल पे बहुत सारी ईमेल आईडी को क्रिएट कर लेते हैं और उस चैनल से आपके चैनल को subscribe करके रख लेते हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद उनको लगता है या क्या मेरे पास बहुत सारी ईमेल आईडी हो गई है, मैं इन ईमेल आईडी को क्यों रखूं और इस ईमेल आईडी की मुझे जरूरत नहीं है, तो मैं इस ईमेल आईडी को डिलीट कर देता हूं। तो वो लोग क्या करते हैं, अपने जीमेल अकाउंट को यानी अपनी ईमेल आईडी को ही डिलीट कर देते हैं। और जब ईमेल आईडी को डिलीट करते हैं तो उससे आपके चैनल को subscribe भी करके रखते हैं, तो आपके subscriber decrease होने लगते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो सबसे बड़ा रीजन यह है कि फ्रेंड्स youtube का एक नया अपडेट यानी गूगल का एक नया अपडेट। दोस्तों अभी से कुछ दिन पहले यानी दो हज़ार तेईस के लास्ट में, दिसंबर महीने के लास्ट में ही गूगल ने एक अपडेट किया था कि अगर आपके पास कोई ऐसी ईमेल आईडी है या कोई ऐसा जीमेल अकाउंट है जिसको आप इस्तेमाल नहीं करते, यानी दो साल तक आप उसको यूज नहीं करते, दो साल तक किसी भी काम में आप उसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो हम लोग आपके उस जीमेल अकाउंट को यानी आपके उस ईमेल आईडी को डिलीट कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों जिसका भी ईमेल आईडी ऐसा है जो दो साल से उसको कहीं भी इस्तेमाल नहीं कर रहा है, जैसे कि अगर उसका youtube चैनल उस पर वीडियो नहीं डाल रहा है, या उस ईमेल आईडी से किसी की वीडियो नहीं देख रहा है youtube पे, या प्ले स्टोर पे कहीं इस्तेमाल नहीं कर रहा है, या कोई मेल मैसेजिंग में उसका इस्तेमाल नहीं कर रहा है, तो ऐसे ईमेल आईडी को जो गूगल है ना क्या करेगा, डिलीट कर देगा। यानी अगर किसी भी ईमेल आईडी को आप दो साल तक इस्तेमाल नहीं करेंगे तो ऐसी ईमेल आईडी को, जीमेल आईडी को गूगल क्या करेगा, डिलीट कर देगा हमेशा हमेशा के लिए। तो जब ईमेल आईडी को ही गूगल डिलीट कर देगा और उस ईमेल आईडी को आप आ, से कि, किसी ने आपको subscribe करके रखा होगा तो वहां पे आपके सब्सक्राइबर्स भी तो डिलीट हो जाएंगे, क्योंकि ईमेल आईडी डिलीट होगी तो आपके सब्सक्राइबर्स भी डिलीट होंगे। तो इस तरीके से हो रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स इस वक्त क्या हो रहा है कि पुरानी जो ईमेल आईडी है जिसको लोग इस्तेमाल नहीं करें, जिसको बना के लोग भूल गए हैं, दो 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 साल तक इस्तेमाल नहीं करें, तो उस ईमेल आईडी को गूगल क्या कर रहा है, डिलीट कर दे रहा है। जो डिलीट कर रहा है तो इसके वजह से आपके चैनल के जो सब्सक्राइबर्स हैं वो डिक्रीज हो रहे हैं, यानी आपके चैनल के सब्सक्राइबर्स घट जा रहे हैं, आपके सब्सक्राइबर्स कम हो रहे हैं। तो ये थे दोस्तों रीजन जो कि मैंने आपको बता दिया, और इन सब रीजन के वजह से आपके चैनल के subscriber decrease होते हैं। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा। वीडियो को आपने एंड तक देखा, इसके लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।